सबसे पहले सभी जवानों को जय हिंद, वंदे मातरम, प्यार भरा नमस्कार। तो अभी हम फिर से चर्चा करने वाले हैं, एक इम्पोर्टेंट मुद्दा है agniveer को लेकर, हटेगा या फिर नहीं हटेगा, हटेगा तो कब हट सकता है, ये चीज़ें हटने को तो हटेगा, इतना जान लीजिए कि ये फिक्स है कि हटेगा, ये योजना हटेगा, कब हटेगा तो इसके लिए हम लोग कुछ चीज़ें हम लोग यहाँ पर जानकारी आपको प्रोवाइड करेंगे। ऑलरेडी बहुत लोग जानते हैं और जिनको भी जानने की इच्छा है तो आप इस वीडियो को देखिए, अन्यथा आप, आप इस वीडियो को क्विट कर सकते हैं, ठीक है ना दोस्त। अगर आप हमारी बातों से सहमत हो, अगर होंगे तो एट लास्ट आप अंत तक इस वीडियो को देखिए और आप हमारी बातों से सहमत होंगे तो फिर आप इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने मतलब आपके मोबाइल में जितने भी कॉन्टैक्ट्स हैं ना, ऐसा नहीं है कि ये वीडियो सिर्फ उनके लिए है जो डिफेंस की तैयारी करते हैं, ये वीडियो सभी के लिए है जो मतलब अग्निवीर योजना के बारे में जानना चाहते हैं, आखिर है क्या। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको तो पता है कि अग्निवीर योजना चार साल के लिए ये लगाया गया है, कोई भी, कोई भी बंदा जो है चार साल के लिए फ़ौज में भर्ती हो रहा है, और तो ये एक तरीके से गलत है। इस योजना का मैं पूरी तरीके से विरोध किया था, करता हूँ और करता भी रहूँगा जब तक ये ख़त्म नहीं हो जाता, जब तक ये कैंसिल नहीं हो जाता। क्योंकि दोस्तों अग्निवीर योजना में बहुत खामियां हैं जो कि ऑन यूट्यूब बताया जाए तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। बस इतना जान लीजिए कि agniveer सही नहीं है, तो ये हटेगा तो कब हटेगा और क्यों हटेगा, तो अब परमानेंट भर्ती होगी या नहीं होगी, कब से भर्ती होगी, ये सभी चीज़ हम लोग जानेंगे। पहला चीज़, एक चीज़ और मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि मेरा कोई नाता पार्टी विशेष से नहीं है, नहीं मैं मोदी के साथ हूँ और नहीं मैं राहुल गांधी के साथ हूँ, मैं किसी के साथ नहीं हूँ। बस जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं उसको मैं बताऊँगा, ठीक है ना। तो सबसे पहले आपको मैं बताना चाहता हूँ कि हाल फिलहाल एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, ये वीडियो आप देख रहे हैं। तो इस वीडियो में राहुल गांधी जी ने बोला है कि देखिए, आप भले ही इनको मजाक में लोग पप्पू पप्पू बोल देते हैं, किसी को मतलब हो जाता है, हवा बन जाता है, ठीक है, मजाक में पप्पू पप्पू, लेकिन मैं बाकी मैं इनका तो कोई फ़ैन नहीं हूँ और नहीं था और पता नहीं आगे, बट इस बात को लेकर मैं इनका ज़रूर समर्थन करता हूँ कि ये सही है। बाकी मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप इनको वोट करो, ये करो, बस ये देखिए।
मैं आपको साफ बता दे रहा हूं, जैसे ही हमारी सरकार आएगी ये अग्निवीर योजना है, इसको हम रद्द कर देंगे, खत्म कर देंगे, उड़ा देंगे इसको। और मजे की बात सुनिए, ये अग्निवीर योजना आर्मी को भी अच्छी नहीं लगती।
ये अगर आप सेना से पूछें।
हाँ भाई, इनका कहना कुछ हद तक सही है कि आप सेना से भी पूछिएगा तो सेना भी इस बात की पुष्टि नहीं करेगा कि ये योजना अच्छा है। तो कहीं ना कहीं ये अग्निवीर योजना गलत है, ठीक है ना। तो आखिर ये हटेगा कब? इन ये बोल रहे हैं, एक वीडियो और वायरल हुआ था इनका जिसमें बोले थे अगर मेरी सरकार आती है तो मैं हटा दूंगा। तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि हटाने के लिए इनकी सरकार भी लानी पड़े। तो देखिए, एक ये है कि कब हटेगा, जो सवाल आप लोग का था कब हटेगा, या फिर इनकी सरकार आ जाएगी तो हट जाएगा, और बाकी नहीं भी आई तो फिर भी हटेगा, लेकिन ये योजना हटेगा, इतना ध्यान रखिए। अभी हा, हाल फिलहाल आपने सुना होगा बड़े बड़े चैनल्स पर देख सकते हैं, बड़े बड़े चैनल्स पे ये चल रहा था, अग्निवीरों का भविष्य सुरक्षित रखना होगा। हाँ देखिए, हाल फिलहाल राजनाथ सिंह रक्षा मंत्री ने एक किसी स्पीच देते वक्त बोला था कि अग्निवीर योजना में अगर ज़रूरत पड़ी तो अगर ज़रूरत पड़ी तो मतलब इसमें बदलाव करेंगे, ठीक है ना। तो बदलाव की भाई एकदम पूरी तरीके से आवश्यकता है और बदलाव करना ही पड़ेगा। आप देख सकते हैं कि न्यूज़ 24 चैनल ने ये वीडियो बनाया है, तो कहीं ना कहीं ये मैटर जो है बहुत गंभीर है। और जब ये योजना लागू हुआ था उस समय बहुत तोड़-फोड़ बच्चे ने किया और उसको दबाया गया। आप खुद देखे होंगे किस तरीके से योजना के प्रति जो आंदोलन हुआ था उसको दबाया गया, लेकिन फिर से ये आग भड़केगी और मैं आपको दावे के साथ कह रहा हूँ कि ये ये जो योजना है हट हटेगा, अग्निवीर फिर से कैंसिल मतलब होगा और फिर से परमानेंट भर्ती देखने को मिलेगी। ये इसलिए मेरे भाई जो भी मतलब यंग बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं, या फिर मैं जिनको कहना चाहता हूँ जो भी कैंडिडेट्स इस वीडियो को देख रहे हैं जिनकी एज 18 यानी साढ़े सत्रह से 21 साल के बीच में है ना, मतलब साढ़े बीस तक ही मानकर चलो, क्योंकि भर्ती प्रक्रिया में पाँच महीने लगते हैं, पाँच से छः महीने लगते हैं, तो यानी आपका लास्ट एज 21 है और एट ज्वाइनिंग है, तो 18 से 21 के बच्चे हैं ना, आप तैयारी में लगे रहो, आप फिजिकल की तैयारी थोड़ा बहुत करते रहो। पहला तो आपका एग्जाम है। और हाँ, एक चीज़ आपको और बताऊंगा कि ये पहला अगर ये योजना जो है हट जाएगा तो क्या आर्मी में क्या आर्मी में फिर से एग्जाम हो, मतलब फिर से जो रनिंग है पहले होगा? नहीं, जो नियम है वही रहेगा, जो अभी पहले एग्जाम है तो पहले एग्जाम ही होगा। उसके बाद बस ये है कि ये जो भर्ती होगी परमानेंट होगी जिस तरीके से, ठीक है ना। और बस एक चीज़ और देखिए, ये मुद्दा पूरी तरीके से एकदम माहौल गर्म है। यहाँ पर देखिए अग्निवीर स्कीम बंद होने वाली है चार साल के मतलब ये देखिए Agniveer Scheme बदलेंगे रक्षा मंत्री, ये आप देख सकते हैं शुभांकर मिश्रा सर हैं। तो मतलब इनकी बातों में थोड़ी बहुत वजन लगता है मुझे। इनकी भी स्पीच आप देखिएगा, ये वीडियो जाकर देखिएगा तो आपको पता चल जाएगा कि कहीं ना कहीं ये योजना बंद होने वाली है। तो मैं इसलिए सभी साथियों से कहना चाहूँगा कि आप सभी लोग एकदम जोर शोर से तैयारी करिए। और हाँ, आप लोग ये मत सोचना कि आनंद भैया का कहना था कि राहुल गांधी को वोट करो, ना ही आप मोदी को वोट करो। आपका जहाँ वोट करने का मन है आप वहाँ करो। कोई ये मतलब ये नहीं है, पॉलिटिकल एजेंडा नहीं है यहाँ पर। पहला चीज़ तो मैं खु, मैं खुद जब वोट करता हूँ तो मैं खुद कहीं भी वोट करता हूँ, मैं पहले लिटरेसी देखता हूँ, शिक्षा स्तर क्या है। ये जो प्रतिनिधि है, आप अपने आसपास का जो भी लोकसभा संसद प्रतिनिधित्व करते हैं, आप उनको चुनाव करते हैं तो वो क्या देखते हैं। आप कभी भी जात पात और पैसे ये सब पर मत बिकी बिकना है। मेरे दोस्त, आपको पता है कि आप डिफेंस के बंदे हैं, आपके लिए जो विकास करेगा या फिर जो पढ़ा लिखा व्यक्ति है और उसमें कुछ करने की भावना है तो आप वैसे व्यक्ति का चुनाव करिए अपने संसदीय क्षेत्र से। बाकी ये मेरा रिक्वेस्ट रहेगा ना, मेरा ये रिक्वेस्ट नहीं रहेगा कि मोदी को चुनिए ना ही राहुल को चुनिए, किसी को भी चुनिए आप, जो आपको जो अच्छा लगता है वो चुनिए। बट ये आप जान जाइए कि कोई भी है, कोई भी आए या नहीं आए, ये योजना अब ख़त्म होगा, ख़त्म होगा। और भाई कुछ लोग कहेंगे कि रक्षा मंत्री ने कहा है सुधार होगा, सुधार का मतलब क्या करेंगे सुधार? चार साल से पाँच साल कर पाएंगे क्या? फिर तो वही बात रहेगी, चार साल के जगह पे आठ साल करेंगे, फिर भी उनसे अच्छा है, पहले से तो बेटर है ना भाई। तो कहीं ना कहीं सुधार की भी आवश्यकता है, तो वो एक तरीके से हटने के बराबर ही है भाई। चार साल तो नहीं रहेगा, इतना कंफर्म है। और हाँ, जो भी Agniveer अभी एज Agniveer वर्किंग हैं जो भी बच्चे, तो उनको मैं कहना चाहूँगा कि आपको घबराना नहीं है, आपके लिए आपका जो भविष्य जो है एकदम सुरक्षित है। आप देख सकते हैं यहाँ पर रक्षा मंत्री का बयान है। और बाकी दोस्त कोई भी पार्टी हो, बस काम अच्छा करना चाहिए यार। जब जिस देश में सेना के जवान खुश नहीं रहेंगे तो भाई फिर आ, मतलब देश का क्या होगा, खुद सोच सकते हैं। मतलब जो मेन पिलर हैं आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, जो भारत के तीनों छोर से एकदम कमान संभाले हैं, और उन्हीं को मतलब फैमिली को दिक्कत होगा। एक मैं भाई ने कहा कि मुझे गाड़ी लेनी है तो क्या Agniveer से हो पाएगा? मैं भाई मैंने बोला उनको साफ जवाब दिया कि भाई अगर आपको गाड़ी बंगला चाहिए तो आप फौज में मत आइए। ठीक है दोस्त, अभी देखिए क्या है कि Agniveer में तीस हज़ार रुपये आप लोग का सैलरी है, ये सैलरी मैटर नहीं करता, आप यहाँ इसको तीस हज़ार ही रखिए। बट क्या है ना कि जो टाइम ड्यूरेशन जो चार साल का है ना, इसको चौदह पंद्रह साल जो था वही रखिए, ये चीज़ें होनी चाहिए। सैलरी स्ट्रक्चर को लेकर कोई खिलाफ नहीं है, अगर बजट नहीं है भाई, सैलरी हम लोग का जो जवान है सैलरी पाँच हज़ार दस हज़ार कम भी लेगा। और हाँ, क्योंकि भाई सैलरी कोई कहेगा कि देश सेवा सैलरी के लिए करते हैं लोग, भाई सच बताऊँ तो परिवार होता है, सबकी फैमिली होती है, उसको चलाने के लिए कुछ रुपए की भी ज़रूरत पड़ते हैं, तो आपको पता है ये चीज़ें। तो कहीं ना कहीं आप पाँच हज़ार सैलरी कम दीजिए, लेकिन ये Agniveer को चेंज करना पड़ेगा। ये आप लोग हमारी बातों से कैसे मतलब सहमत हैं? हो सकता है प्रेजेंट करने का तरीका अलग हो किसी और से या फिर किसी के कंपैरिजन में, लेकिन जो मैंने बातें बोली एक तरीके से आप इसमें कितनी सच्चाई देखते हैं और क्या देखते हैं, आपको मैं जो भी बातें बताएं एक बार आप लोग बताइए कि क्या ये Agniveer हटना चाहिए, और हटना चाहिए तो मतलब आप लोग इसके खिलाफ हैं और क्या इसके लिए कोई बड़ा कदम उठाना चाहिए? आप लोग एक बार कमेंट करके बताइए। वैसे बहुत लोगों ने कदम उठाया, कुछ हो नहीं पाया, फिर भी मतलब हम लोग को जागरूक होना है और धीरे-धीरे छोटी-छोटी लड़ाइयाँ मतलब एकदम आग लगा देनी है कि हाँ ये योजना बंद होनी चाहिए तो होनी चाहिए, बाकी कुछ भी हो। दोस्त बाकी आप लोग सपोर्ट करिए, इस वीडियो को फैला दो। बाकी ठीक है, अभी हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में एयरफोर्स की वैकेंसी पर, एयरफोर्स का रिजल्ट पर, नेवी की वैकेंसी पर और INDIAN ARMY का एग्जाम जो है होने वाला है उसके ऊपर बात करेंगे। बाईस अप्रैल को एग्जाम है जिन साथियों का, आप लोग ध्यान देना। इस चैनल पर बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्लासेस भी होंगे आपके लिए, ठीक है ना। तो बाकी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।